Good afternoon friends, Abhyuday academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आशुतोष आज आपके समक्ष उपस्थित हूँ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के Third Councelling से रिलेटेड चर्चा करने के लिए कि न्यूज़ में क्या चल रहा है। देखिए, अभी शांतनु जी हैं, उनका ट्वीट आया था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक की भर्ती में बचे हुए लगभग चौवन सौ शिक्षकों की भर्ती जल्द करेगी सरकार। बेसिक शिक्षा मंत्री जल्द कर सकते हैं घोषणा। महामारी के कारण क्या हुआ था इसमें जो है आपकी क्या हो रही है, महामारी के कारण हुआ विलंब, सरकार सभी को रोजगार देने के लिए प्रतिबद्ध। तो ये इनकी जो है ट्वीट है, तो इसे कहीं ना कहीं ऑथेंटिक माना जा रहा है, क्योंकि इसमें जो है सरकार की बात की जा रही है कि लॉकडाउन की वजह से जो है टाइम लग रहा है, नहीं तो अब तक जो है काउंसलिंग हो जाता है। जबकि आपको पता है कि अभी भी विभाग द्वारा आज मीटिंग है चौबीस तारीख को, भले ही कोई इसमें जो है कोई डॉक्यूमेंट नहीं भेजना है, सारे डॉक्यूमेंट अवेलेबल हो चुके हैं, फिर भी आज भी विचार विमर्श हो रहा है कि हाँ ये जो सीटें हैं सबको जोड़ कर कि हाँ ये सब सीटें सही हैं और सब कुछ उसमें देखा जाएगा कि कोई चीज़ गलत तो डाटा नहीं है। ये सब चीज़ें देख के आज फाइनलाइज हो जाएगा कि सीटों की संख्या कितनी है। उसके बाद जो है आप लोग को डाटा देखने को मिल जाएगा एक दो दिन के अंदर। तो आप लोग को अच्छे से पता है कि अभी जो है कम से कम दो चार एक दो दिन का समय तो ज़रूर लग जाएगा कि हाँ डाटा ठीक तरह से रिलीज़ होने में कितनी सीटें हैं। उसके बाद जो है आप लोग को जो भी आगे प्रक्रिया है वो न्यूज़ के माध्यम से बताई जाएगी abhyuday academy के द्वारा। आगे देख लेते हैं हम लोग क्या है। ये चंद्रमणि शुक्ला जी हैं, इन्होंने क्या किया है, ऐसी सूचना मिल रही है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की तीसरी काउंसलिंग के लिए बेसिक शिक्षा विभाग के बड़े अधिकारी लॉकडाउन खुलने के, ये भी वही बात कर रहे हैं कि आपका किसकी वजह से रुका हुआ है, जो लॉकडाउन लगा हुआ है इकतीस तारीख तक, उसी की वजह से जो है रुका हुआ है। इस विभाग की हर प्रक्रिया में इंतज़ार इंतज़ार। तो ये इनका ट्वीट था कि जो है ये भर्ती जो होनी चाहिए उसका जल्द ही पूर्ण होनी चाहिए, बहुत ही विलंब हो रहा है, बच्चे भी वेट कर कर के थक चुके हैं। अब अब तो लिस्ट इनको जारी कर देनी चाहिए, संख्या पहले सीटों की संख्या बता देनी चाहिए कि हाँ एग्जैक्ट सीटों की संख्या क्या है। तो मैं भी आप लोग के माध्यम से यही गुजारिश करूँगा सरकार से कि जितनी जल्दी हो सके जो है सीटों की सीटों का आंकड़ा दे, उसके बाद जो है जल्दी से जल्द काउंसलिंग करवाए। और जो हमारे बच्चे अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं कि बाईस आठ बाईस हज़ार सीट जुड़नी है कि नहीं जुड़नी है, इस पर भी अपना जो है क्लियर करे कि क्या वो चाहती है कि नहीं चाहती है, क्योंकि इतने बच्चे पास हैं, वेट कर रहे हैं कि हाँ बाईस हज़ार सीटें जब हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ की तो वो जुड़नी ही चाहिए। जो है एक तरह से वो आपकी जो है सीटें बची हुई हैं, दो टोटल जो है शिक्षा मित्रों की सीटों में इतनी सीटें बची हुई हैं, और जब स्टूडेंट पास हैं तो उनको करना चाहिए कि हाँ जो है इसके लिए जो है अलग से वैकेंसी ना निकाल के इसी में उन लोग का सिलेक्शन कर देना चाहिए।
जबकि सरकार ऐसा नहीं कर रही है, ये बहुत ही गलत बात है। चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग। तो बाईस हज़ार मुद्दे पे आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट वगैरह करते रहें, क्योंकि उसी से जो है काम होना है और ज़्यादा से ज़्यादा मीडिया पर ये बातें छाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दा उछालें, तब जो है जाके कुछ इसमें निष्कर्ष निकल के आएगा। अभी तो कोई चीज़ इसमें निकल के आ नहीं रही है कि बाईस हज़ार सीट जुड़ने का कोई भी नोटिस कहीं भी कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। तो आगे देखते हैं हम लोग। टेंटेटिव कट ऑफ इनके द्वारा बताया गया है। टोटल इन्होंने सीटें कितनी ली हैं, लगभग इक्यावन सौ अठारह सीटें हैं और ग्यारह सौ तैंतीस सीटें जो कि बची हुई हैं। तो इनका जनरल का cut off sixty six point five five, sixty six point three three, O B C का sixty, oh sorry fifty eight point eight one से कम कट ऑफ अगली बावन हज़ार, ये इन्होंने कट ऑफ बताया है जो कि थर्ड लिस्ट का है। उसके बाद ये बोल रहे हैं कि बावन हज़ार जो भी शिक्षक भर्ती है उसकी जो बचे हुए हैं वो सब तैयारी करें। इनका उल्टा सीधा कमेंट है, आप लोग देख सकते हैं, ये जो कि बहुत गंदी तरह से इन्होंने कमेंट किया है, जिसका भी कमेंट हो ये। अब देखिए जो चयन बोर्ड की टीजीटी प्रवक्ता भर्ती के लिए चौदह लाख आवेदन, तो इतना ज़्यादा समय मिला लोगों को और उसमें जो है आवेदन भी एकदम भरपूर मात्रा में हुए हैं। चौदह लाख आवेदन आपके टीजीटी पीजीटी में हो चुके हैं अब तक, और जो कि बहुत बड़ी संख्या है। अब बच्चे तैयारी करते रहें क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ होने वाला है। सबसे ज़्यादा मुद्दा इस समय चल रहा है मंत्री जी के भाई की गरीब कोटे में नियुक्ति के चर्चा में। तो आप लोग देख रहे हैं मंत्री जी के भाई जो है वो नियुक्ति के संबंध में चल रहा है कि उनका ईडब्ल्यूएस में सिलेक्शन हो गया, जबकि जो आपका चयन बोर्ड था उसने बोला है कि अगर जो है किसी को देखना हो तो मेरे पास उनका एकेडमिक इंटरव्यू का रिकॉर्ड सब कुछ है और उसकी वजह से जो उनका जो है वीडियो है इंटरव्यू का वो भी मेरे पास पड़ा हुआ है, किसी को देखना है तो वो देख सकता है। और दूसरा चीज़ है ईडब्ल्यूएस का, तो वो जो है कोई भी संस्था जो कि एग्ज़ाम करवाती है वो नहीं, वो सरकार द्वारा बनाया जाता है, तो वहाँ से उसका जांच होगा। अगर वो गलत पाए जाएंगे तो उनको उसी हिसाब से जो सरकार ने रूल बना रखा है उसी हिसाब से दंड दिया जाएगा। तो ये रहा आज का हमारा अपडेट। और वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट के माध्यम से बताएंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.